Hello, very very good morning सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। आ जाइए फटाफट, मैं आप सभी का Adda247 के इस CLAT and others law entrance exam platform पर दोस्तों बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और इस प्लेटफॉर्म पर जो अब ये नई सीरीज हम कर रहे हैं mhcet के लिए, इसमें हम डिस्कस करने जा रहे हैं कुछ नए टाइप के क्वेश्चन, जिसमें प्रीवियस ईयर के question plus most expected question दोनों मिक्स फॉर्मेट में है। तो सभी कॉपी पेन लेके बैठ जाइए, रेडी हो जाइए और जितने भी क्वेश्चन सामने आपके स्क्रीन पर आने वाले हैं उनका आंसर करिए और फिर खुद हम एक एक क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, एनालाइज करेंगे, देखेंगे किस तरह से क्वेश्चन करने चाहिए और किस तरह से आपको क्वेश्चनों को हैंडल करना है। फटाफट आ जाओ बच्चों और करते हैं क्वेश्चन की स्टार्टिंग और जबरदस्त तरीके से आपके क्वेश्चनों का डिस्कस करते हैं। तो सबको वेरी वेरी गुड मॉर्निंग, सभी को बहुत बहुत स्वागत है। आ जाओ फटाफट और करने जा रहे हैं हम अपने इस सेशन की शुरुआत। आइए फटाफट नंबर वन। इससे पहले मैं आपको शुरुआत करूं, आप जानते हैं नया टाइम टेबल के हिसाब से आप एक बार चेक कर लीजिएगा। क्लैट की क्लासें जो है नाइट में चलेंगी और नाइट में भी केवल आपको फ्राइडे और सैटरडे को। एक बार शेड्यूल नया आप अपलोड हो गया होगा, आप यूट्यूब पर सर्च कर लेंगे तो आपको मिल जाएगा। तो बच्चों अब हम डिस्कस करने जा रहे हैं बहुत ही स्पेसिफिक क्वेश्चन, कुछ अलग टाइप के क्वेश्चन जिसमें mhcet से लास्ट ईयर क्वेश्चन आए हुए हैं। तो हम एक एक क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, अच्छे से समझेंगे किस तरह से क्वेश्चन करने हैं और किस तरह से क्वेश्चन करने चाहिए, उनको किस तरह से हैंडल करना है। आ जाइए फर्स्ट क्वेश्चन मैं आपके सामने लेके आ रहा हूं। पहला क्वेश्चन आ जाइए फटाफट, नंबर वन। फर्स्ट क्वेश्चन है, a sum of money, a sum of money 125 rupees is placed at compound interest become 512 in 3 year, find the rate of interest. अगर कोई पर्टिकुलर मनी है 125 और वो तीन साल में किसमें कन्वर्ट हो गए बच्चों, 512, 512 में, तो बताइए रेट क्या थी। पहला पॉइंट। तो आप बोलेंगे सर बहुत सारे तरीके इस क्वेश्चन को करने के, सबसे बेस्ट तरीका ये होता है जब 125 रुपीज कन्वर्ट हो गया 512 में, सबसे बेस्ट तरीका ये होता है 125 रुपीज था और वो कन्वर्ट हो गया 512। वैसे तो जनरल तरीका क्या हुआ, दैट इज द बेसिक। इस क्वेश्चन करने के दो तरीके हैं, मैं अगर थोड़ा और डिटेल में बताऊं। पहला तरीका हमारे पास बेसिक है और दूसरा तरीका है बच्चों हमारे पास अप्रोच। बहुत ध्यान से देखिएगा इस चीज को, बेसिक भी ठीक है, अप्रोच भी ठीक है। वैसे जनरली हम यूज करेंगे अप्रोच, लेकिन मैं बेसिक जस्ट आपको बता दूं। सब जानते हैं कि ए बराबर क्या होता है, ए इक्वल टू होता है P into one plus R upon hundred raise to की पावर टी। बताइए कौन नहीं जानता, ए बराबर ए फंडा होता है, जहां ए क्या है प्रिंसिपल, ए क्या है अमाउंट, पी क्या है प्रिंसिपल। तो अगर कोई अमाउंट 125 रुपीज था और वो कन्वर्ट हो गया 512, तो इसका मतलब ये अमाउंट है, तो आप बोलेंगे 512 अमाउंट है और 125 प्रिंसिपल है। 1 प्लस रेट पूछा है 100, टाइम कितना है 3 साल। मुझे लगता है इसमें कोई डाउट है, लेकिन ये उतना परफेक्ट तरीका नहीं है, ये बेस्ट तरीका नहीं है, ये सुटेबल तरीका नहीं है, अप्रोच नहीं है, शॉर्ट नहीं है, लेकिन करने के हिसाब से, समझने के हिसाब से कोई प्रॉब्लम नहीं है, परफेक्ट है। तो जब ये अंडर रूट इधर पहुंचेगा तो आप बोलोगे 512 अपॉन 125 का अंडर क्यूब बराबर 1 प्लस आर अपॉन 100। जब आप इसको सॉल्व करेंगे ये हो जाएगा 8 upon five one plus R upon hundred. तो जब ये इधर पहुंचा 8 अपॉन फाइव माइनस के 1 equal to R upon hundred, तो सिंप्लीफाई करके 3 upon five R upon hundred, five two जा टेन, आर बराबर 60%। पहले कमेंट करो क्या ये क्लियर हुआ या नहीं, यस और नॉट। क्या ये क्लियर है, आर बराबर 60% है, यस और नॉट। लेकिन that is not the correct way, that is not the best approach जिसके बोलेंगे ये वो नहीं है। तो अब मैं आपको बताने जा रहा हूं बेस्ट अप्रोच से कैसे करेंगे, आ जाइए फटाफट। तो ये बेस्ट अप्रोच तो नहीं बोलेंगे, लेकिन क्वेश्चन तो हो गया, बस ये है कि आइए तो उसी को बेस्ट अप्रोच से मैं पहले करके दिखा रहा हूं, ठीक है बच्चों, आइए फटाफट। नंबर वन, तो बेस्ट अप्रोच से कैसे करते हैं इसको ध्यान से देखिए। नंबर वन, बेस्ट अप्रोच से जब भी क्वेश्चन करना हो, करना क्या होता है, जब आपको पता है कि फॉर्मूला था A equal to P one plus R upon hundred raised की पावर टी और टाइम कितना है 3 साल, आपको पता है जितना टाइम होता है उतना अंडर क्यूब निकलेगा, क्योंकि वो पावर रिवर्स होके लेफ्ट हैंड साइड आएगी। तो हम क्यों इतना लंबा प्रोसेस अपनाएं, सीधा ऐसे ना बोलें कि सर जब 125 रुपीज 512 में कन्वर्ट हो गया कितने साल में सर, 3 साल में, तो आगे से मैं कभी ऐसा नहीं करूंगा, मैं आगे से सीधा बोलूंगा कि सर अगर कोई अमाउंट इसमें इसमें कन्वर्ट हुआ तो सीधा इसका जितना अंडर क्यूब होगा इसका भी अंडर क्यूब उतना ले लेते हैं। जितना भी टाइम दिया हो, अगर 2 साल है तो अंडर रूट ले लो, अगर 3 साल है तो अंडर क्यूब ले लो, कहानी खत्म, सिंपल सा लॉजिक है। जितना साल है सर, इसका अंडर क्यूब 5, इसका अंडर क्यूब 8, कितना रुपए इंटरेस्ट लगा, 3 रुपए, कितने रुपए पर, 5 रुपए पर, इंटू के कितना, 100। क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट है, 60%। कमेंट बताइए यस और नॉट, क्या है सबको क्लैरिटी है, कमेंट करो।
मुझे नहीं लगता इसमें किसी को कोई डाउट होगा। चलिए, अगर इसमें अभी भी क्लैरिटी नहीं है तो एक क्वेश्चन मैं और लेके आऊं आपके लिए सेम। फिर भी अगर किसी को डाउट है तो एक क्वेश्चन आपकी खिदमत में और पेश है, उससे आपको सारे क्लैरिटी दूर हो जाएंगे। आ जाइए number, a sum of money, question आपके सामने है। A sum of money 225 placed at compound interest become 400 in 2 year, find the rate of interest. तो 225 रुपए 400 में बदले, तो आप बोलेंगे 225 रुपीज बिकम 400, कितने साल? 2 साल। तो इसका भी अंडर रूट, इसका भी अंडर रूट, इसका अंडर रूट 15, इसका अंडर रूट 20। कमेंट करो, मुझे नहीं लगता इसमें कोई डाउट होगा। सर क्यों ले रहे हैं अंडर रूट, ये हम देख चुके हैं, इसलिए ले रहे हैं अंडर रूट ताकि जब फॉर्मूला लगाएं a बराबर P one plus R upon hundred power T, तो वहां सेम ही बैठे। तो आप बोलेंगे कितने का ब्याज इंटरेस्ट रेट, कितना इंटरेस्ट लगा? 5 रुपए, कितने पर? 15 पर, इंटू के 100, 5 3 जा 15, 33.33। कमेंट करो फटाफट, यस और नॉट, हाँ या ना। क्या ये क्लियर है? क्या किसी को कोई डाउट है? कमेंट करो। बहुत बढ़िया, आसान है क्वेश्चन, बहुत ज्यादा टफ नहीं है। एक क्वेश्चन और लेते हैं सेम टाइप का। नंबर 1, अगर आपको ये कंसेप्ट क्लियर हो गया तो आप सारे क्वेश्चन उड़ा देंगे, सारे क्वेश्चन। आ जाइए, 1000 रुपीज था और भैया जी वो 3 साल में 8000 में कन्वर्ट हो गए, 1000 रुपीज। तो मैंने बोला जितने साल दे रखा उतना रूट ले लो। सर इसका रूट कितना होता है? 10। सर इसका रूट कितना होता है? 20। 10 और 20। सर रेट कितना लगा? 10 रुपए लगे। सर कितने पर? इनिशियल पर, इंटू के क्या? 100%। फाइनल कितना? 100%। कन्वर्ट करो फटाफट, यस और नॉट। क्या सबको क्लैरिटी है? कमेंट करो। मुझे लगता है इसमें कोई डाउट है, इसमें डाउट वाली बात भी नहीं है, हम अच्छे से कर सकते हैं सारे क्वेश्चन, इजीली सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे अगर आपने बेसिक कंसेप्ट पे फोकस किया। ठीक है, चलिए नंबर 1, थोड़ा सा क्वेश्चन में चेंज और लाते हैं, थोड़ा सा उसी टाइप के क्वेश्चन, सेम टाइप, कुछ भी अलग नहीं है। A sum of money 32 rupees placed at compound interest become 243. 32 rupees convert होगा 243 में in 5 year. Find the rate of interest. वही लॉजिक है। तो इसमें सोचना क्या है, जब आप बोलेंगे 32 रुपीज कन्वर्ट हो गए, किसमें कन्वर्ट हो गए? 243 रुपीज में।
कितना रुपए इंटरेस्ट आया? आप बोलेंगे फाइव ईयर में, तो सर इसका भी अंडर फाइव निकलेगा और इसका भी अंडर फाइव निकलेगा। इसका अंडर फाइव दो होता है, इसका तीन होता है। किसको डाउट? भाई हर कोई जानता होगा टू रेस्ट की फाइव थर्टी टू होता है और थ्री रेस्ट की फाइव टू फोर्टी थ्री होता है। होता है या नहीं? नंबर वन। तो इंटरेस्ट कितना लगा? एक रुपए। कितने रुपए पर? दो रुपए पर। इंटू में कितना? हंड्रेड। कितना परसेंट? पचास परसेंट। कमेंट करो फटाफट। मुझे लगता है कोई डाउट है। ये तो जित, अभी तक हमने जितने भी क्वेश्चन करे ये सेम कैटेगरी के थे, सारे सारे सेम कैटेगरी के थे। अब मैं थोड़ा सा चेंज कर रहा हूं। चलिए, the average of first 99 positive integers कितना होगा? फर्स्ट 99 पॉजिटिव इंटीजर्स निकालें तो पॉजिटिव इंटीजर्स आपके वन से शुरू होंगे। तो फर्स्ट 99 पॉजिटिव इंटीजर्स का नाम पूछ रहा है, एवरेज पूछ रहा है। क्या होता है? आपको फंडा पता होना चाहिए मेरे ख्याल से। कौन कौन जानता है? क्या आप जानते हैं एवरेज? एवरेज क्या होता है? Total sum upon total number. और अगर आपको एपी, हम पढ़ चुके हैं एपी अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, जिसका फंडा होता है n by two, two a plus n minus one into d, और सीधा एन फर्स्ट 99 का फंडा होता है n plus one divide by two. होता है या नहीं? जहां एन है 99 plus one divide by two, 99 ten hundred by two, तो फर्स्ट 99 पॉजिटिव इंटीजर्स का एवरेज हो गया 50। कमेंट करिए, क्या ये कंसेप्ट क्लियर है? एक बार बताओ फटाफट, क्या सबको क्लैरिटी है? तो आप बोलेंगे फर्स्ट 99 पॉजिटिव इंटीजर्स का सम हो गया 50। मुझे नहीं लगता इसमें कोई डाउट वाली बात है। आइए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नंबर वन, अभी हमने कंपाउंड इंटरेस्ट का क्वेश्चन किया है और जो क्वेश्चन आपके सामने है ये है सिंपल इंटरेस्ट का। The simple interest as a sum of money, मैं क्वेश्चन पढ़ दे रहा हूं एक बार, आराम से पढ़ रहे हैं। The simple interest as a sum of the money is four by five of the principal. Principal का फोर बाई फाइव है। Find the rate of interest, rate of interest बताना है। If both the rate of interest and time are numerically equal, यदि रेट ऑफ इंटरेस्ट और टाइम दोनों न्यूमेरिकल, न्यूमेरिकल का मतलब क्या होगा? अगर रेट फाइव परसेंट है तो टाइम फाइव ईयर है। करते हैं पुट, तो आप बोलते हैं सिंपल इंटरेस्ट बराबर क्या होता है? Principal into rate into time upon के हंड्रेड। बताइए यस और नॉट, हाँ या ना, होता है या नहीं? S I equal to P R T upon hundred, principal rate time upon hundred, S I equal to P R T upon hundred. पहला पॉइंट।
Point number one, the simple interest as a sum of four by five, तो एस जो सिंपल इंटरेस्ट है फोर बाई फाइव है, that is four upon five है। किसका फोर अपॉन फाइव है? प्रिंसिपल का। तो प्रिंसिपल हमने पी माना, तो ये फोर बाई फाइव पी है और न्यूमेरिकल वैल्यू दोनों की सेम है, मतलब जो रेट है वो टाइम के इक्वल है न्यूमेरिकली डेटा जो है। तो आप बोलेंगे आर ही टी है, पी से पी कैंसिल, ये ट्वेंटी टाइम्स कैंसिल, आर स्क्वायर कितना होता है एटी, तो आर बराबर अंडर रूट एटी, और एटी को कितना लिख सकते हैं सिक्सटीन फाइव जा एटी, कितना हो गया फोर रूट फाइव। कमेंट करो यस और नॉट, किसको डाउट है बताओ फटाफट। Option number D is the correct answer. Confirm है, क्लियर है सबको? बताओ फटाफट, क्या क्लियर है सबका? आसान क्वेश्चन है यार, ऐसा नहीं कि आप कर नहीं सकते, इजीली कर सकते हैं, बहुत ही इजीली सॉल्व किया जा सकता है। आइए नंबर टू, अगला क्वेश्चन है आपके सामने स्पीड टाइम डिस्टेंस का। A person cross a 600 metre long street in 5 minute. एक पर्सन 600 मीटर लंबी सड़क को 5 मिनट में पार करता है। What is speed in kilometre? ले भैया जी, स्पीड होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। डिस्टेंस का मतलब 600 मीटर, टाइम मींस 5 मिनट, क्योंकि किलोमीटर पर आवर में पूछ रहा है, तो एक किलोमीटर में 1000 मीटर, तो इसको 1000 में कन्वर्ट करने के लिए 1000 से मल्टीप्लाई और मिनट को 60 से डिवाइड, 1 2 1 2 3 3, तो आप बोलेंगे 36 अपॉन के 5, 5 7 जा 35, 5 2 जा 10। कमेंट करो फटाफट यस और नॉट। 7.5। क्या किसी तरह की कोई प्रॉब्लम? सब क्लैरिटी है, आसान है चीजें, ऐसा नहीं है कि नहीं हो सकती, आराम से आप कर सकते हैं इजीली इजीली। और mhcet में डायरेक्ट क्वेश्चन इससे आने के चांस है, सीधा ट्रेन वाला तो मान के चलिए आ ही गया, बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है। आ जाइए, the successive discount of 30% and 20% is equivalent to a discount, single discount. कितना प्यारा क्वेश्चन है, कौन सा है ये? That is the successive discount का क्वेश्चन है। और क्या होता है सक्सेसिव डिस्काउंट का फॉर्मूला, कोई बताएगा मुझे? ये हम प्रॉफिट लॉस में तो यूज करते हैं, ये फंडा परसेंटेज में भी यूज करते हैं, ये फंडा मेंसुरेशन में भी यूज करते हैं, ये फंडा कंपाउंड इंटरेस्ट में भी यूज करते हैं, क्योंकि कंपाउंड इंटरेस्ट में भी अमाउंट क्या होता है, सक्सेसिव बढ़ रहा होता है, और परसेंटेज में भी इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट होता है। क्या फंडा है? X plus Y plus X Y upon hundred. बताइए यस इट इज क्लियर और नॉट। ये तो तब है जब सक्सेसिव इंक्रीमेंट हो, और अगर डिक्रीमेंट हो तो क्या हो जाता है, माइनस हो जाता है। अगर सक्सेसिव डिस्काउंट है, टोटल डिस्काउंट कितना हुआ, तो फिर माइनस हो जाता है। तो आप बोलेंगे सर फिर हम फंडा क्या लगाएंगे, thirty plus forty, thirty plus twenty minus thirty into twenty upon के हंड्रेड, तो फिफ्टी माइनस के सिक्स, फोर्टी फोर परसेंट। कमेंट करो यस और नॉट। क्या है सबको क्लियर है? कमेंट करो फटाफट। क्या किसी टाइप की कोई प्रॉब्लम? परफेक्ट है, आराम से सॉल्व हो रहा है, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। लीजिए भैया आ भी गया। अभी हम उसी की बात कर रहे थे और वो फंडा आ भी गया, आ भी गया। टू कंसेक्यूटिव डिस्काउंट, दो कंसेक्यूटिव डिस्काउंट लगातार, X percent and Y percent are equivalent to the single discount. ये दो डिस्काउंट अगर दिए जाएं तो ये सिंगल किसके बराबर होंगे? तो आप बोलेंगे सर सीधा बात है, X plus Y minus X Y upon के हंड्रेड, ऑप्शन नंबर डी। इसमें कोई भी सोचने वाली बात नहीं है, सिंपल सा क्वेश्चन है। क्या है क्लियर है? एक बार कमेंट करो फटाफट। मुझे नहीं लगता इसमें कोई भी आपको कोई डाउट होगा। चलिए मैं चाहूंगा अगला क्वेश्चन आप खुद निकालो, थोड़ा सा सोचो समझो कैसे करें, किस तरह से निकालें, आराम से देखिए। Number next, the cost price of an article, the cost price of an article is 64% of the mark price. CP जो है मार्क प्राइस का 64% है। The gain percentage after allowing a discount of 12% on the MP. यदि एमपी पर 12% का डिस्काउंट दिया जाए तो गेन कितना होगा, प्रॉफिट कितना होगा पूछ रहा है। नंबर वन, आ जाइए फटाफट। तो आप बोलते हैं एमपी अगर मैं हंड्रेड रुपीज एज्यूम करता हूं तो सीपी 64 होगा, यस और नॉट? कमेंट करो फटाफट, होगा या नहीं? अगर एमपी में हंड्रेड रुपीज एज्यूम, हंड्रेड एमपी क्यों आया? क्योंकि साफ साफ मेंशन है सीपी है 64% का एमपी का, तो 100 अगर एमपी लोगे तो सीपी 64 होगा। और गेन परसेंटेज निकालना है डिस्काउंट 12%, और डिस्काउंट हमेशा एमपी पर आता है, तो जब इस पर डिस्काउंट देंगे आप 12% मतलब 12 रुपीज का, तो डिस्काउंट के बाद एसपी आता है, ये हो गया 88। बताइए यस और नॉट। क्या आप सब इस चीज से क्लियर हैं? सीपी पे प्रॉफिट कैलकुलेट करते हैं तो एसपी आता है, या लॉस कैलकुलेट करते हैं एसपी आता है, और एमपी पर जब डिस्काउंट कैलकुलेट करते हैं तो भी एसपी आता है। क्या ये बात सबको क्लैरिटी है? एक बार कमेंट कर दो। Number one most important point है, सीपी पे कैलकुलेट करेंगे तो एसपी आता है, डिस्काउंट कैलकुलेट करेंगे एमपी पे तो भी एसपी आता है। तो 88 रुपीज की चीज को 64 में बेचा, कितने का डिस्काउंट हुआ, कितने का प्रॉफिट, मतलब 64 रुपए की चीज को 88 में बेचा, कितने का प्रॉफिट 24, कितने पर, सीपी पर, इंटू के 100। बोलिए कोई, तो एट थ्री जा एट एट जा three hundred upon eight, calculate करेंगे एट फोर जा thirty two, thirty seven point five. Comment करें फटाफट यस और नॉट। किसको डाउट हो बताओ। कितना प्यारा सा क्वेश्चन है, इतना स्टैंडर्ड क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है या नहीं? हाँ जी, क्लियर, बहुत प्यारा। आ जाइए अगला क्वेश्चन मैं आपके सामने लेने आ रहा हूं, वी बॉड मास से रिलेटेड, जो बॉड मास का बहुत ही गजब कंसेप्ट है। आपने ये कंसेप्ट सीख लिया तो सब खत्म। वी बॉड मास, आइए सॉल्व करो, खुद खुद सॉल्व करिए। V BODMAS 1728 divide by 144 divide by 12 divide by 88 divide by 11 of 8 plus 20 minus 4 into 4। ये बार है बच्चा, ये बार है, और ये बार जो है यहां नहीं है, ये बार जो है यहां है, ऐसे बार है ये, ठीक है, इसको बोलते हैं बार। आइए निकालते हैं। तो 1728 divide by 144 divide by 12 into 88 divide by 11 of 8 plus 20 minus 4 into 4 minus 6 bar. Solve करें तो सर जब भी ऐसा क्वेश्चन सॉल्व कर रहा हूं, देखो ये तो स्टार्टिंग वाला तो हम ऐसे रखेंगे 1728 144 12, यहां से पहले सॉल्व कर लेते हैं। आप जानते हैं वी बॉड मास का रूल क्या होता है, वी फॉर वेनकुलम। सबसे पहले वेनकुलम सॉल्व करते हैं सबसे पहले। तो जब मैं सबसे पहले इसको सॉल्व करूंगा तो ये होगा 4 minus six that is the minus के 2, minus minus plus four two जा एट, ट्वेंटी और एट ट्वेंटी एट। कमेंट करो फटाफट यस और नॉट, है क्लियर है? तो आप बोलेंगे जब आप इसको सिंप्लीफाई करेंगे, पहले ऑफ सॉल्व करते हैं, इलेवन एट जा eighty eight, eighty eight divide by eighty eight one, तो ट्वेंटी एट और वन ट्वेंटी नाइन, तो one seven two eight divide by one forty four divide by twelve into twenty nine. Comment करो क्या ये क्लियर है सबको?
नंबर वन, जैसे आप सिंप्लीफाई करेंगे आप देखेंगे one seven two eight into one upon one forty four into one upon twelve into twenty nine, क्योंकि पहले ब्रैकेट सॉल्व होगा, क्योंकि बॉडमास में पहले ब्रैकेट आता है, डिवीजन बाद में आता है। तो ये कैलकुलेट करा, answer one upon twenty nine. Comment करें फटाफट, यस और not. Right answer is one upon twenty nine, not twenty nine. कुछ बच्चों को हो सकता है आंसर ट्वेंटी नाइन आ रहा हो, लेकिन राइट आंसर कितना है? One upon twenty nine. It is clear और नॉट? कमेंट करो फटाफट। आसान है क्वेश्चन, कोई ज्यादा टफ नहीं, ठीक है। आगे चलें, बहुत प्यारा, आ जाइए। बिल्कुल सारे क्वेश्चन उड़ाते चले आओगे आप। A table with the mark price rupees twelve hundred was sold to a customer for eleven hundred rupees. एक टेबल का मार्क प्राइस कितना है? Mark price, find the rate of discount. बारह सौ रुपए के आर्टिकल को, बारह सौ रुपए के टेबल को एक कस्टमर को ग्यारह सौ रुपए में बेच दिया गया। भाई साहब एमपी कितना था? बारह सौ रुपए, बेचा कितने में? ग्यारह सौ रुपए। कितने का डिस्काउंट है सर? सौ रुपए का डिस्काउंट है। कितने पे निकालते हैं सर? एमपी पे निकालते हैं, इंटू के हंड्रेड। कौन बनाता है? Twelve upon hundred, hundred upon twelve, eight one upon three percent. Comment बताइए क्या क्लियर है सबको? फटाफट कमेंट चाहिए भैया जी सबसे क्लैरिटी। आसान है यार। आओ, if A exceed B by forty percent, A B से फोर्टी परसेंट ज्यादा है, ये हंड्रेड तो ये वन फोर्टी है, then B X B is less than by C by twenty percent. हमें तो हमेशा ऐसी कंडीशन में लास्ट से शुरू करो, कभी भी ऐसी कोई कंडीशन हो ना लास्ट से शुरू करिए। ए बी से फोर्टी परसेंट ज्यादा है, बी सी से ट्वेंटी परसेंट लेस है, तो अगर ये हंड्रेड है तो ये एट्टी है, ए फोर्टी परसेंट तो एट्टी का फोर्टी परसेंट थर्टी टू, तो ये हो गया वन वन टू। तो ए और सी का रेशियो पूछा है, A ratio C one one two ratio hundred, ये हो गया twenty three ratio twenty five. Four से फोर सिक्स जा फोर टू जा एट और थ्री फोर एट जा थर्टी टू, हाँ जी अट्ठाईस रेशियो ट्वेंटी फाइव कंफर्म ये। तो भाई साहब ये जो ऑप्शन है यहाँ आके चिपक गया है, यही हमारा राइट आंसर। कंफर्म बताइए, क्लियर बताओ।
बहुत बढ़िया, निकालिए, गजब, जबरदस्त। The price of a shirt after 15% discount is 119। 15% के डिस्काउंट के बाद जो प्राइस है 119 की है, तो मार्क प्राइस कितना था? तो कुछ भी नहीं है। अगर मैं आपसे पूछता हूं कोई भी चीज का डिस्काउंट है तो आप सीधा ऐसे करो, दो तरीके से ब्रेक कर सकते हैं। 15% क्या होता है? 3/20। 20 रुपीज के चीज को कितने में बेचा? 17। जितनी की होती है दैट इज कॉल्ड एमपी, जितने में बेचा दैट इज एसपी। एक्चुअल में 119, कितना टाइम? 7 टाइम, तो इसका भी 7 टाइम 140। कमेंट करो, B is the right answer. ऐसे क्वेश्चन में कुछ करने की जरूरत ही नहीं है, हाँ या ना? परफेक्ट आंसर है क्या? वन, वन फोर्टी परफेक्ट है, क्लियरिटी है, एक बार कमेंट कर दो। आसान क्वेश्चन है, कोई इतना टिपिकल नहीं। चलिए आगे चलते हैं। एक क्वेश्चन मैं आपके सामने लेके आऊं परसेंटेज का, जो परसेंटेज से रिलेटेड है। If the food price goes up to 10%, food price goes up to 10%, food के प्राइस 10% बढ़ गए, then how much should a man reduce his consumption? तो एक मैन को अपनी कंजप्शन में कितने की कमी करनी है, as not to increase expenditure, उसका एक्सपेंडिचर ना बढ़े, प्राइस बढ़े फूड के, एक्सपेंडिचर कांस्टेंट रहे, तो कितने की कमी करें? आप जानते हैं प्राइस की मल्टीप्लाई, जब प्राइस की मल्टीप्लाई जब कंजप्शन से होती है तो आपका एक्सपेंडिचर आता है, आता है या नहीं? नंबर वन, पॉइंट नंबर वन। तो आप बोलेंगे हम जानते हैं इसमें कंसेप्ट होता है, अगर एक डेटा बढ़ रहा है तो दूसरा डेटा कम हो जाता है। कैसे? 10% कितना बनाता है? वन अपॉइंट टेन। वन अपॉइंट टेन अगर ये डेटा बढ़ रहा है तो मैं इसको, अगर ये एरो ऊपर है तो दोनों ऐड होंगे, अगर ये एरो नीचे है तो दोनों सब्ट्रैक्ट होंगे, क्योंकि एरो ऊपर है तो दोनों ऐड होंगे। तो 10 और 1 11, कमेंट करो फटाफट, कितना बनाता है? नाइन वन अपॉन इलेवन परसेंट। सभी से कमेंट चाहिए, क्या है सबको क्लैरिटी आई या नहीं?
हाँ जी, क्या सबको क्लैरिटी है ये? तो राइट आंसर है nine one upon eleven percent. एक क्वेश्चन और लेते हैं ऐसे ही सेम। आइए, two numbers are respectively twenty and fifty percent more than third number. दो नंबर किसी थर्ड नंबर से ट्वेंटी फिफ्टी परसेंट ज्यादा है। ये ए, ये बी, ये सी। ये हंड्रेड है तो ये वन ट्वेंटी है, ये हंड्रेड है तो ये वन फिफ्टी है। तो दो नंबर का रेशियो पूछा है, फोर रेशियो फाइव। अरे वाह, इसमें तो कुछ करना ही नहीं था। बोलिए कोई डाउट? सबसे आसान क्वेश्चन तो यही था यार, कुछ भी नहीं करना था। चलें आगे आ जाइए। What number should be subtracted from both the terms 11 and 15? 11 और 15 में से कौन सा नंबर सब्ट्रैक्ट किया जाए so as made to ratio two ratio three, जिससे जो नया रेशियो है वो 11 रेशियो 15 से कितना बन जाए, 2 रेशियो 3 हो जाए। बताइए फटाफट, यस और नॉट। 11 रेशियो 3 से कौन सा नंबर सब्ट्रैक्ट किया जाए जिससे नया रेशियो 2 रेशियो 3 हो जाए, 11 रेशियो 3 से 15 से। तो कुछ नहीं, सबसे बेस्ट ऑप्शन होता है, देखो साफ क्लियर हो रहा है। अगर मैं 3 सब्ट्रैक्ट कर दूंगा तो ये हो जाएगा एट अपॉन फोर्टीन, बात बनेगी नहीं। अगर मैं टू, टू करूंगा तो 13 होगा, बात बनेगी नहीं। अगर मैं 5 कर दूं, फॉर एग्जाम्पल अगर यहाँ 5 कर दें तो सिक्स अपॉन टेन, टू थ्री जा सिक्स, टू फाइव जा टेन, बात बनी नहीं, चाहिए 2 3। तो सर अगर मैं 2 कर दूं तो 14 13 बाद, अगर मैं 3 कर दूं सब्ट्रैक्ट तो 8, 11 माइनस थ्री एट, थर्टीन फिफ्टीन माइनस थ्री ट्वेल्व, फोर टू जा एट, फोर थ्री जा ट्वेल्व। तो राइट आंसर बच्चों कितना था, 3 था। कमेंट करिए, मुझे नहीं लगता इसमें कोई डाउट है, किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम। परफेक्ट आंसर है, बहुत बढ़िया, बहुत सही। चलिए एक क्वेश्चन और कर लेते हैं। नंबर 1, स्पीड है 30.6 किलोमीटर पर आवर, इसको कन्वर्ट करना है 30.6 kilometre per hour metre per second में। तो सोचना क्या, फाइव अपॉन एटीन पहला पॉइंट। लेकिन सर मल्टीप्लाई सिक्स फाइव जा थर्टी, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, एटीन, यस और नॉट।
पहला पॉइंट भाई, अगर नहीं प्रॉब्लम है तो देखो five three eight over nine three से कर लो, three six eighteen, forty one upon six, yes और नॉट बताइए, मुझे नहीं लगता इसमें कोई डाउट है। कंफर्म भाई, हमने मैंने मल्टीप्लाई करा थ्री से, अ, अगर आप थ्री से कर रहे हो थ्री फाइव जो फिफ्टीन, थ्री वन फिफ्टी वन है बच्चों ये, तो जस्ट सिंप्लीफाई करके सिक्स एट जा forty eight, eight point five metre per second, option number A. Comment करो, सबसे कमेंट चाहिए फटाफट। आइए वी बॉड मास का एक बहुत प्यारा क्वेश्चन है, एक और वी बॉड मास का एक क्वेश्चन और, four into four into three divide by four into four into three divide by three into three, पूछ रहा कौन सा परफेक्ट है। सिंपल है, four into three divide by four, four into three, तो एक्चुअल में ये लिखा हुआ है थ्री इंटू थ्री, थ्री से three cancel, four into three divide by bracket में सिक्सटीन अपॉन थ्री, पहले ब्रैकेट सॉल्व करेंगे याद रखिएगा, three into three upon sixteen, four four जा सिक्सटीन, नाइन बाई फोर, तो right answer is nine by four. Comment करो, right answer is nine by four, confirm निकालिए। P बराबर टेन थाउजेंड, आर बराबर टेन परसेंट, तो टेन परसेंट कितना होता है वन अपॉन टेन। कैसे बनाते हैं इसको, वन टेन टेन और हंड्रेड, ये कितना है हंड्रेड टाइम्स, टेन टेन ट्वेंटी वन का हंड्रेड टाइम्स ट्वेंटी वन हंड्रेड। क्या है, क्लियर है? कंपाउंड इंटरेस्ट बराबर ट्वेंटी वन हंड्रेड। आ जाइए और क्वेश्चन देखते हैं। सिक्सटीन टू बाई थ्री बनाता है one upon six, one six six thirty six, two hundred times, thirteen का two hundred times, twenty six hundred. Note करो, कमेंट चाहिए सभी से। फोर्टीन टू बाई सेवन बनाता है one upon seven, one seven seven forty nine, hundred times, fifteen का हंड्रेड टाइम्स, फिफ्टीन हंड्रेड। कमेंट करिए। तो बच्चों लास्ट क्वेश्चन आज का, लास्ट नंबर वन, ये होमवर्क है, कमेंट बॉक्स में आंसर देना है, ठीक है ना बच्चों। तो मैं आपको बता दूं फटाफट ध्यान से। नंबर वन, क्या कि आपको क्लैट से रिलेटेड, क्लैट से रिलेटेड कोई भी बैच की इंफॉर्मेशन लेना हो, CLAT, JMI, ILAT, MHCET, DULLB, आपको आना है Adda247.com पर, नंबर वन। उसके बाद ऑल कोर्सेज, अंडरग्रेड, अंडरग्रेड के बाद लॉ एंट्रेंस। क्लैट में जैसे आएंगे आपको पूरा SUPREME BATCH SUPREME 2.0 के नाम से मिलेगा, जिसमें टेन मंथ की वैलिडिटी, फाइव हंड्रेड सीट्स केवल हम रखेंगे। इलेवन ए एम से रात एट सिक्स पी एम तक क्लासेस आपकी, कंप्लीटली स्टडी प्लान आपका यहाँ है पूरा। इसके अलावा पूरा बीस फुल लेंथ टेस्ट, दो हज़ार क्वेश्चन का कलेक्शन है जबरदस्त तरीके से। आपको अभी बहुत जबरदस्त मंथ एंड डिस्काउंट चला है आपका बच्चों, आपका है वाई सिक्स नाइन सिक्स के साथ कोड एंटर करिए, मैं आपको करके दिखा देता हूं एक बार। जैसे ही आप आएंगे वाई सिक्स नाइन सिक्स अप्लाई करने के बाद आपको जबरदस्त डिस्काउंट मिले, एट्टी परसेंट का ऑफ चल रहा है। चलिए बच्चों ओके, इस मंथ स्टार्टिंग सीजन का लाभ उठाइए। Bye bye.